जब से प्रदेश के अंदर कांग्रेस की सरकार बनी है, असामाजिक तत्वों का प्रदेश के अंदर बोलबाला हो गया है। जैसे ही सरकार बनी, इनकी वंशें जो है वो खिल खिल गई हैं और समय समय के ऊपर इस तरह के बहुत सारे प्रकरण जो है वो सामने आए हैं। वैसे ये चिंता का विषय है कि बाहरी लोग यहाँ पर आ रहे हैं और हमारे छोटे-छोटे व्यवसाय के ऊपर जो है वो कब्जा करते जा रहे हैं और अब ये संख्या जो है वो लाखों तक जो है वो पहुँच चुकी है, जबकि इनकी कोई गिनती नहीं है कि ये यूपी के हैं, बिहार के हैं या बांग्लादेशी हैं या रोहिंग्यास हैं। सरकार को चाहिए कि इन तत्वों के ऊपर जो है वो लगाम लगनी चाहिए, क्योंकि एक तो हमारा छोटा व्यवसाय जो है वो धीरे-धीरे हमारे हाथों से निकल रहा है, दूसरा धीरे-धीरे धीरे ये छोटे व्यवसाय के ऊपर काबिज होते जा रहे हैं। और दुर्भाग्यपूर्ण स्थिति तो ये है कि जो मार्केट जो है वो इन्हीं के द्वारा जो है वो कंट्रोल की जा रही है, वो और चिंता का विषय हो गया है। और हमने देखा है कि कुछ 8-10 वर्षों के अंदर ही यहाँ पर इस तरह के इलीगल्स काम जो है वो ज़्यादा हो रहे हैं और चोरी, डकैती, मर्डर्स, रेप की जो घटनाएं जो बढ़ रही हैं उनके पीछे इन वाहियात तत्वों का जो है वो हाथ है और जो पकड़े नहीं जा रहे हैं। और इसके लिए कोई ना कोई सरकार इसमें चिंता करे कि ऐसे लोगों की गिनती हो और इनकी पहचान की जाए, पूरे प्रदेश के अंदर इसकी आइडेंटिफिकेशन की जानी चाहिए और इनको हिमाचल में रहने का परमिट जो है वो जारी होना चाहिए। ये कितने समय तक जो है वो यहाँ पर रहेंगे और कौन सा व्यवसाय जो है वो कर रहे हैं, यानी कि आइडेंटिफिकेशन जो है वो ज़रूरी है, पहचान जो है वो छुपाई नहीं जानी चाहिए। और इस तरह की जो, जो शिमला जैसी घटना हुई है, जब जहाँ माननीय हाई कोर्ट वहाँ पर है, वहाँ पर माननीय हाई कोर्ट का नियम है कि 2.5 मंजिल से ज़्यादा जो है वो हम नहीं बना सकते हैं, और फिर सरकार के आंखों के सामने नाक के नीचे जो है वो 4-4 5-5 मंजिली जो है वो स्टोरीज वहाँ पर बन रही हैं, तो निश्चित रूप से इसके ऊपर जो जनमानस जो कार्रवाई चाहता है उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए और इसी ऐसे असामाजिक तत्वों के ऊपर जो है वो लगाम लगनी चाहिए। जिस तरीके से कि इन असामाजिक तत्वों की पहचान होनी चाहिए, आइडेंटिफिकेशन होनी चाहिए और इस तरीके से जो भी संस्थान बने हैं, जो भी हुआ उसके ऊपर कार्रवाई होनी चाहिए। अपनी आवाज़ जो है वो रखने का सभी को अधिकार है और मैं ये समझता हूँ कि अनिरुद्ध सिंह ने बिल्कुल ठीक और सही जो है वो जनमानस की आवाज़ को रखा है। सरकार को चाहिए कि अब इसके ऊपर कार्रवाई करे। देखिए, जो ओवैसी है वो कुछ भी कहते हैं, उनका कोई लेना देना नहीं है। वो इस देश को गजवा हिंद की तरफ ले जाना चाहते हैं और वो उस की तरफ जो है वो काम कर रहे हैं, वो मुस्लिमों के हितैषी नहीं हैं, वो मुस्लिमों को भड़काने का काम जो है वो समय समय के ऊपर करते हैं, जो कि राष्ट्रहित में नहीं है। उनको ऐसा नहीं करना चाहिए।